Hello guys, welcome back to channel PCMB digital Gurukul. Sixth class का बुद्धा टीचिंग्स आप अभी पढ़ रहे हैं, जो कि 23 December की वर्कशीट है। इससे पहले वाली वर्कशीट में, प्रीवियस वर्कशीट में आपने पढ़ा कि भावना की माँ ने बताया बुद्धा की लाइफ के बारे में। तो फिर भावना ने पूछा कि बुद्धा की टीचिंग्स क्या थी। She also wanted to know about Buddha teachings. Her mother thought told that Buddha taught that life is full of suffering and unhappiness. उसकी माँ ने कहा कि बुद्धा जो था उसने समझाया कि ज़िंदगी में तो दुख ही दुख है। This is because we have cravings, क्योंकि हमें इच्छाएं हैं, डिज़ायर्स हैं। Sometimes even if we get what we want we are not satisfied. अगर हमें वो मिल भी जाए जो हम चाहते हैं तब भी, भी हम सेटिस्फाइड नहीं होते। He taught that this constant craving could be removed by following moderation in everything. इसको दूर करने का उन्होंने एक इलाज भी बताया, रास्ता भी दिखाया कि अगर आप हर चीज़ में मॉडरेशन ले लें कि मुझे ज़्यादा या कम नहीं चाहिए तो ये चल जाएगा। He also taught people to be kind and to respect the lives of others. उन्होंने कहा कि लोगों को काइंड रहना चाहिए, दयालु रहना चाहिए और दूसरे की ज़िंदगी की कदर करनी चाहिए। उनका मानना था कि जो हम ज़िंदगी में अपने एक्शंस करते हैं उसका रिजल्ट इस और अगले जन्म में ज़रूर आता है, राइट। और उन्होंने अपनी सभी बातें नॉर्मल भाषा में कही थी। अब एक फेमस स्टोरी भी है बुद्धा के बारे में। Here is a famous story. Once there was a woman named Kisa Gotami. Kisa Gotami, वो सन हैड डाइड, जिसके बच्चे की मृत्यु हो गई। She was so sad that she roamed through the street of city carrying the child with her, asking for help to bring him back life. और वहाँ बुद्धा मिल गया। कोई इंसानों ने बुद्धा, तो बुद्धा ने कहा कि मुझे आप मस्टर्ड सीड ले आइए, यानी कि सरसों के बीज ले आइए और मैं आपके बच्चे की लाइफ ले आऊँगा। किसा गोतमी बहुत खुश हुई, but Buddha gently stopped and added कि बीज वहाँ से आने चाहिए from the house of a family where nobody has died, जहाँ किसी की मृत्यु ना हुई हो। Kisa Gotami went from door to door, तो उसे पता चला किसी के फादर किसी के मदर की डेथ जरूर हुई है। What was Buddha trying to teach the sorrowing mother? Buddha was trying to teach the sorrowing mother that life is full of unhappiness and sorrows. So thank you so much for watching the video friends. Please subscribe to our channel and keep supporting us.